नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर विवेक और इस यूडियो में बात करना चाहता हूँ माउथ वाश के बारे में क्योंकि जब माउथ वाश का मिस्तमाल करते हैं तो यह क्या करता है सारे बैक्टिरिया मार देता है हमारे मूँ के देखिए हमारे शरीर में बहुत सारे बैक्टिरिया हैं जो अच्छे बैक्टिरिया हैं अगर यह नहीं होंगे तो हम जिंदा नहीं रह सकते bacteria हमेशा बुरे ही नहीं होते हैं अच्छे भी होते हैं बुरे भी होते हैं जो बुरे bacteria होते हैं वो damage करते हैं हमारी body में जो अच्छे bacteria होते हैं वो हमें protect करते हैं खाने के digestion में help करते हैं same situation है हमारे mouth में भी अगर हमारे mouth के अंदर याने oral cavity के अंदर अगर bacteria बिल्कुल भी नहीं होंगे तो हमारी body जो nitrate है उसको nitric oxide में बदल नहीं पाएगी अग इससे क्या होगा nitric oxide actually हमें चाहिए क्योंकि nitric oxide help करती है arteries के dilation में यानि के उनको relax करने में और blood pressure है क्या blood pressure है अगर आपकी arteries stiff हो गई है यानि के अकड़ गई है उसमें elasticity नहीं है तो क्या होता है जो blood flow कर रहा है arteries में वो जो pressure लगाता है जो wall होती है arteries पर इसको कहा जाता है blood pressure अगर elastic होती है तो blood को जादा pressure नहीं लगाना पड़ता है अब एकड़म जकड़ा होई है तो क्या होगा blood को जादा pressure लगाना पड़ेगा इस वज़े से आपका blood pressure बढ़ सकता है इसलिए कोशिश करिए कि mouth wash का इस्तमाल ना किया जाए जी हाँ brush करिए सबसे अच्छा है दात तो नहीं है तो दंत मंजन का आप इस्तमाल कर सकते हो जिसमें कोई chemical ना पड़ा हो और दंत मंजन नहीं तो toothpaste वो भी natural वाला रहे तो जादा better रहेगा और oil pulling यानि के तेल मूँ में रखना उसके बाद 4-5 मिर तक उसको मूँ में घुमाना उसके बाद उसको फैंग देना इस छोड़ी छोड़ी चीजें मिलके एक बहुत बड़ी चीज बना सकती है इसलिए छोड़ी छोड़ी चीजों का ख्याल रखिए और आप और स्वस्त हो जाएंगे हस्ते रहिए मुस्कुराते रहिए